Hey guys, welcome to Qtricks. स्वागत है आप सभी का Qtricks के इस YouTube channel Qtricks 2.0 पर। हम लोग फिलहाल previous year questions कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि maths में 50 अपॉन 50 फुल स्कोर कर सकें। जब आपके Uttarakhand deled 2024 का नोटिफिकेशन आ जाएगा, उसके बाद गणित के अलावा यानी maths के अलावा बाकी सभी सब्जेक्ट, मतलब अलावा मतलब इसके साथ ही जो बाकी सब्जेक्ट हैं, टीचिंग एप्टीट्यूड है, आपका रीजनिंग है और जीके है, उन सभी की क्लासेस भी आपकी प्रॉपर चलेंगी। आपकी पूरी फ्री ऑफ कॉस्ट deled की तैयारी Qtricks 2.0 के इस यूट्यूब चैनल पे होगी, जो एक Qtricks का एक हिस्सा है। और आपको कहीं पे भी कोर्स ज्वाइन करने की, कुछ करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आपको बेसिक maths पढ़नी है तो वो भी Qtricks 2.0 के यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है। बिल्कुल आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ से फुल प्रिपरेशन कर सकते हैं, आपको कहीं कुछ एक्स्ट्रा पैसा खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। शुरू करते हैं आज की क्लास, बहुत ज़्यादा देरी ना करते हुए। तो आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है हमारा वो है, यदि ए की आय बी की आय से 50% कम है तो बी की आय ए से कितनी प्रतिशत अधिक होगी। अब ऐसे क्वेश्चंस में अधिकतर बच्चे क्या करेंगे, सीधे 50% पे टिक करके आ जाएंगे। ये मैंने पुरानी क्लासेस में भी बताया हुआ है कि अगर दो चीज़ हैं ए और बी, जैसे ए और बी से नहीं, मैं इसको आपको 100 से समझाता हूँ। जैसे मान लो एक है 100, अगर इसमें हमने 50% इंक्रीज़ किया तो ये 150 हो जाता है, है ना। 150% बढ़ाएंगे तो ये 150 हो जाता है। ऐसा नहीं कि 100 प्लस 50 जोड़ दिया, इसका तरीका है, ठीक है ना, इसका तरीका होता है। जैसे आप पुराने ज़माने में क्या करते थे, 100 प्लस 100 इंटू 50 अपॉन 100, तो ऐसे आया ये 150। या तो आजकल क्या करते हैं, 100 इंटू 150% सीधे सीधे निकाल देते हैं, तब ये 150। तो ऐसा मत सोचना कि 100 में 50 हमने जोड़ दिया है। तो मतलब बेसिकली 100 में जब हम 50% बढ़ाते हैं तो 150 आता है। तो कई लोगों को ये लगा कि यार चलो 50% बढ़ाया तो 150 आ गया, तो 150 में 50% माइनस भी करेंगे तो 100 आ जाएगा। ऐसा नहीं होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो वही यहाँ पे आपको सीखना है कि 100 से जब हमने 50% बढ़ाया तो 150 आया, लेकिन 150 से जब हम 100 की तरफ आएंगे तो क्या हमारी वैल्यू रहेगी, ये हमको बताना है, ठीक है। चलो देखते हैं। यानी हमारे पास दो लोग हैं यहाँ पे, ए और बी। क्या बोला गया है कि जो ए की आय है वो बी की आय से 50% कम है, है ना। जो ए की आय है वो बी की आय से 50% कम है, तो जो बी की आय है वो आपकी 100 है और जो ए की आय है वो 50% कम है, यानी 50 है, 50 है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं, पक्का। चलो इतना क्लियर हो गया होपफुली। अब आगे देखते हैं, तो ए की आय 50 हो गई, बी की 100 हो गई, ठीक हो गया। अब आपसे बोला है कि बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत अधिक है, यानी आपको बेसिकली निकालना है कि 100 50 से कितना परसेंट ज़्यादा है। जो 100 है वो 50 से कितना परसेंट ज़्यादा है, मतलब 50 में हम कितना परसेंट बढ़ाएं कि 100 आ जाए, यही तो हमको करना है। उसका एक ही तरीका है, मैंने आपको पहले भी बताया है। इसको पहले आप लैंग्वेज बना लो। क्या क्या करना है हमको कि बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत अधिक है। तो ये तो हिंदी में हो गया, अगर इंग्लिश में मैं लिखूंगा तो ठीक है, income of B is what percent मोर देन ए, ठीक है, मोर देन ए, तो ये मोर देन ए हो गया और ए की आय से हो गया, ठीक है, ए की आय से हो गया। तो कहने का मतलब ये है कि मोर देन ए और ए की आय से, मतलब कंपैरिजन ए से हो रहा है। तो मैंने इस पे हाईलाइट क्यों किया कि जिससे कंपैरिजन होगा उसको आप नीचे रखोगे डिनोमिनेटर में पचास, ठीक है, क्योंकि ए से कंपैरिजन रहा तो नीचे हमने फिफ्टी रख दिया। अब ऊपर हमेशा चाहे आप कुछ भी कर रहे हो इन दोनों का डिफरेंस आ जाएगा, यानी हंड्रेड माइनस फिफ्टी अपॉन नीचे जिससे आप कंपेयर कर रहे हो इंटू हंड्रेड कर दोगे आप, ठीक है, ये हो गया। तो ये आपका हो जाएगा fifty upon fifty into hundred, fifty से फिफ्टी घटा हंड्रेड हमारा आंसर हो गया, जो है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, क्लियर है। अगर इसमें किसी को दिक्कत है कि भाई सर ये जो तरीका है ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हमको लग रहा है, तो आपको क्या करना है, बेसिकली आपके पास दो वैल्यू है, ए की फिफ्टी है और बी की हंड्रेड है। आप कंपेयर किससे कर रहे हो, ए से कंपेयर कर रहे हो, तो ए फिफ्टी हो गई, तो आप एक काम करो फिफ्टी को आप मान लो हंड्रेड परसेंट, फिफ्टी की वैल्यू कितनी हो गई हंड्रेड परसेंट हो गई, तो वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी हंड्रेड अपॉन वन की वैल्यू हंड्रेड अपॉन फिफ्टी परसेंट हो जाएगी, यानी ये हो गई, तो हंड्रेड यानी ये वाला हंड्रेड, इस वाले हंड्रेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी हंड्रेड अपॉन फिफ्टी इंटू हंड्रेड परसेंट, यानी पचास दूनी सौ, यानी हो जाएगा आपका दो सौ परसेंट। कितना हो जाएगा दो सौ परसेंट। यानी अगर फिफ्टी हंड्रेड परसेंट है और हंड्रेड दो सौ परसेंट है तो कितना इंक्रीमेंट हुआ है, हंड्रेड परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर होगा। होपफुली क्लियर हो गया होगा। अगर किसी को डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि सर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में दिक्कत है, अगली क्लास में मैं ये डाउट आपका क्लियर कर दूंगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने अपनी आय का बीस प्रतिशत अपने बड़े पुत्र को दिया तथा शेष का तीस प्रतिशत अपने छोटे पुत्र को दे दिया। शेष बची हुई राशि का दस प्रतिशत अपने एक उसने एक ट्रस्ट को दे दिया और इस प्रकार उसके पास दस हजार अस्सी रुपये बचे। उसकी आय कितनी थी? अब ऐसे क्वेश्चंस के जो बेसिक क्वेश्चन है, सबसे पहले इसका बेसिक करना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Percentage का एक लिंक मिलेगा आपको, जिसमें बहुत सारे Percentage मैंने आपको पढ़ा रखा है। एक एक चीज़, बहुत छोटी छोटी चीज़, आप किसी भी बैकग्राउंड के हो, मैं हमेशा हर क्लास में कहता हूँ, आप बायो के हैं, आप कॉमर्स के हैं, आप आर्ट्स के हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको मैथ समझ में आ जाएगी, आप उनको जाके ज़रूर पढ़िए। फिलहाल इस क्वेश्चन को देखते हैं, इसके बेसिक क्वेश्चंस या इन्हीं क्वेश्चंस को आपको दोबारा करना है तो Percentage की सीरीज को ज़रूर पढ़िए। तो चलिए शुरू करते हैं। एक व्यक्ति ने अपनी आय का बीस प्रतिशत अपने बड़े पुत्र को दे दिया। अब इस केस में आपको जो मासिक आय है वो हमेशा हंड्रेड परसेंट माननी है। एक बात और, आपको अपनी बुक्स में जो भी किताबें आप यूज़ करते हैं उसमें एक्स मान के कराया हुआ है क्वेश्चन। अब देखो दो हज़ार तेईस में जी रहे हो, दो हज़ार दस वाली बातें तो मत ही करो, है ना। एक्स वैक्स मानने का ज़माना चला गया। एक आध क्वेश्चन में कहीं पे मानना पड़ रहा तो अलग बात है, एक्स वैक्स मत माना करो। अब वो टाइम नहीं रहा कि आप एक्स मान के क्वेश्चंस को करोगे, ठीक है, वो ज़माना जा चुका। अब एडवांस तरीके हैं, एडवांस मेथड है, उससे क्वेश्चंस को करिए, ठीक है, सीखिए। तो हंड्रेड परसेंट आपका टोटल उसकी हमने मंथली इनकम मान ली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक व्यक्ति ने अपनी आय का बीस प्रतिशत अपने बड़े पुत्र को दे दिया, यानी बीस प्रतिशत का मतलब हंड्रेड का ट्वेंटी हो गया, तो ट्वेंटी उसने अपने बड़े बेटे को दे दिया। ये किसको दिया है? ये दिया है अपने बड़े बेटे को दे दिया, ठीक है।
हो गया। अब ट्वेंटी अगर बड़े बेटे को दे दिया तो बचा कितना उसके पास, अस्सी बचा। सौ में से बीस अगर उसने दे दिया तो अस्सी उसके पास बचा। तथा शेष यानी शेष एट्टी है, शेष का तीस प्रतिशत अपने छोटे पुत्र को दे दिया। अब जो कैलकुलेशन होगी वो इस पे होगी, ये तो उसने बड़े बेटे को दे दिया, बिग सन, या बिग सन तो नहीं कहते हैं, सॉरी एल्डर सन कहते हैं, है ना, एल्डर सन। एल्डर सन को उसने अपने बड़े बेटे को बीस दे दिया सौ में से, सौ में से अस्सी बचा, क्योंकि यहाँ पे शेष बोला गया है, तो अस्सी में से तीस प्रतिशत अपने छोटे पुत्र को दे दिया, तो अस्सी में से तीस प्रतिशत, तो अस्सी का तीस परसेंट कितना होता है निकाल के देखोगे चौबीस आएगा। अगर निकाल के देखना चाहते हो तो अस्सी गुणा तीस बट्टा सौ करोगे, जीरो से जीरो कटेगा, आठ तीन चौबीस, यानी एट्टी में से ट्वेंटी फोर, थर्टी परसेंट मत लिख देना यहाँ पे। यहाँ पे तो हमने ट्वेंटी क्यों लिखा था, क्योंकि हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी ही होता है, तो एट्टी का थर्टी परसेंट ट्वेंटी फोर होता है, तो एट्टी का थर्टी परसेंट ट्वेंटी फोर उसने अपने छोटे पुत्र को दे दिया, यानी ये दे दिया उसने अपने एल्डर सन को। अब बाकी कितना बचा, बाकी यहाँ पे कितना बचेगा, एट्टी माइनस ट्वेंटी फोर आप कर सकते हो, या सीधे सीधे इसका सेवेंटी परसेंट भी निकाल सकते हो, क्योंकि यहाँ पे थर्टी है तो यहाँ पे सेवेंटी होगा, आठ सत्ते छप्पन। या अगर इसमें कंफ्यूजन हो रहा है तो एट्टी माइनस ट्वेंटी फोर करोगे उतना ही तो बचेगा, फिफ्टी सिक्स बचा। शेष बची हुई राशि का दस प्रतिशत उसने एक ट्रस्ट को दे दिया, यानी शेष बचा कितना है फिफ्टी सिक्स, इसका दस प्रतिशत, तो ये अगर सौ प्रतिशत है तो दस प्रतिशत होगा पाँच दशमलव छः, ठीक है, यानी टेन परसेंट उसने एक ट्रस्ट को दे दिया, उसके पास कितना बचेगा, फिफ्टी सिक्स का नाइन्टी परसेंट उसके पास बचेगा, यानी fifty six into ninety upon hundred, यहाँ पे जो भी वैल्यू आएगी, या फिफ्टी सिक्स में से आप फाइव पॉइंट सिक्स को माइनस भी कर सकते हो, यहाँ पे जो वैल्यू आएगी उसको उसने एक ट्रस्ट में दे दिया। इस प्रकार उसके पास दस हजार, नहीं सॉरी फाइव पॉइंट सिक्स उसने ट्रस्ट को दे दिया, तो बचे कितने उसके पास दस हजार अस्सी रुपए, यानी और यहाँ पे एक्चुअली कितना बचा उसके पास, बचा छप्पन का नब्बे प्रतिशत, जो आप यहाँ पे मान निकालोगे। तो मान निकालने की जरूरत है नहीं, तो हमने क्या किया, सीधे सीधे fifty six into ninety upon hundred कर दिया। ये आपकी वैल्यू है जो बची हुई है इस फॉर्मेट से, Percentage वाले फॉर्मेट से, और ये है रुपीज में, यानी इसकी वैल्यू हो गई इतनी, ठीक है। तो ये हो गया fifty six into ninety upon hundred की वैल्यू इतनी हो गई। आपको क्या मासिक आय हंड्रेड की वैल्यू निकालनी है, तो बेटा अगर fifty six into ninety upon hundred की वैल्यू इतनी है तो वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one zero zero eight zero upon fifty six into ninety, ये हंड्रेड यहाँ चला गया, वन की वैल्यू इतनी हो गई। तो अगर वन की वैल्यू इतनी है तो हंड्रेड की वैल्यू कैसे निकलेगी, इसमें एक और हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ नहीं तो मेरे पीछे छिप जाएगा, यानी one zero zero eight zero into hundred upon fifty six into ninety और यहाँ पे इंटू हंड्रेड हो जाएगा। ये है कितनी है हंड्रेड की वैल्यू, वन की वैल्यू अगर इतनी है तो भाई एक चॉकलेट का प्राइस अगर दस रुपये बीस रुपये है तो सौ का कितना होगा, उसको इंटू हंड्रेड कर देंगे, तो वही हमने कर दिया यहाँ पे, है ना। अब करते हैं इसको सॉल्व, जो कि थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क मुझे लग रहा है।
है ना। तो सॉल्व कर लेते हैं, चलो डिफिकल्ट तो नहीं होगा क्योंकि वैल्यूज़ तो आसान है, चलो देख लेते हैं। काट दिया हमने, ये नौ से कट जाएगा, नौ से इसको काट देते हैं, नौ एक कम नौ और एक दस, नौ एक कम नौ और एक दस, नौ दूनी अठारह, ठीक है। अगर आप इसको करोगे तो ये टू ज़ा चला जाएगा, छप्पन दूनी एक सौ बारह, तो ये दो एक दो तीन चार, यानी दो के बाद चार जीरो आपका आंसर होगा, जो है आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर होगा, बीस हजार रुपये उसकी मासिक अर्निंग है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को कर सकते हो। अगर आप एक्स मान के करोगे तो बहुत कॉम्प्लिकेट हो जाएगा। यहाँ पे मैंने आपको समझाया है तब जाके ज़्यादा टाइम लगा है। अगर आप खुद प्रैक्टिस करोगे, खुद करोगे तो ये क्वेश्चन मुश्किल से एक मिनट का क्वेश्चन भी नहीं है, बहुत ईजिली हो जाएगा, ठीक है। हालांकि मैं दोबारा बोलूँगा, अगर इसको आपको डीप में पढ़ना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Playlist है Percentage की, वहाँ पे जाके एक दिन में Percentage की पूरी Playlist पढ़ लो, सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी परीक्षा में देने वालों में 640 लड़के हैं तथा 360 लड़कियां थीं। लड़कों के 60% तथा लड़कियों के 80% परीक्षा में सफल रहे, तो फेल होने वाले परीक्षार्थियों का प्रतिशत क्या था? तो ध्यान दीजिएगा, इंग्लिश या हिंदी जो भी है, हिंदी में समझा दे रहा हूँ। एक पेपर हुआ, उसमें 640 लड़के थे, 360 लड़कियां थी, ठीक है। 60% लड़के पास हुए, 80% लड़कियां पास हुई, तो फेल होने वाले परीक्षार्थियों का प्रतिशत, तो फेल होने वाले परीक्षार्थियों का प्रतिशत ये मत कर देना कि 640 में से 60% पास हो गए तो 40% फेल हो गए, यहाँ 40 हो गया और यहाँ पे 40 में से यहाँ 20 हो गया तो 60% हमारा आंसर हो गया। समझ में आया मैंने क्या कहा? मैंने ये कहा कि बॉयज में 60% पास हुए हैं तो ऑब्वियसली 40% फेल हुए होंगे, और गर्ल्स में 80% पास हुए हैं तो 20% फेल हुए होंगे, तो 40 और 20 60 आंसर लिख के मत आ जाना वहाँ पे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ओवरऑल Percentage आपसे पूछा गया है, ये गलत होता है तरीका, ठीक है। तो कैसे हमको करना है मैं ये भी आपको बताते हुए चल रहा हूँ कि क्या गलती आप वहाँ पे कर सकते हो। तो देखो ध्यान से, 640 बच्चे हैं टोटल, इसमें से 60% पास हुए हैं और ऑब्वियसली 40% फेल हुए होंगे। सिमिलरली 360 लड़कियां हैं, इसमें से 80% पास हुई हैं और ऑब्वियसली 20% फेल हुए हैं। ये 20% फेल, ये 80% पास। सिमिलरली यहाँ पे 60% पास और यहाँ पे 40% फेल। तो चलो इसका 60 और 40% निकाल देता हूँ मैं, बहुत आसान है। तो छः से इसका 640 का 60% कैसे निकालोगे, 640 गुणा साठ बट्टा सौ, तो जीरो से जीरो कटा, बेसिकली छः से गुणा ही तो करना था। छः चक्को चौबीस कैरी टू, छः छः छत्तीस, सैंतीस अड़तीस, थ्री एट्टी फोर आ गया। फोर्टी परसेंट के लिए फोर से मल्टीप्लाई कर दो, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन कैरी वन, फोर सिक्स ज़ा छः चक्को चौबीस और एक पच्चीस, दो सौ छप्पन, जोड़ दोगे छः सौ चालीस ही आएगा, ठीक है। इसको हटा दे रहा हूँ क्योंकि इसकी ज़रूरत हमें नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली जो लड़के पास हुए हैं वो तीन सौ चौरासी हैं, जो लड़के फेल हुए हैं वो दो सौ छप्पन है, ठीक हो गया। तो मेरे लड़कियों का निकाल लेते हैं, आठ से मल्टीप्लाई कर लीजिए, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट कैरी फोर, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और फोर ट्वेंटी एट, यानी टू एट्टी एट बच्चे हुए हैं जो पास हुए हैं लड़कियों में। ट्वेंटी परसेंट आपको निकालना है तो छः दूनी बारह, तीन दूनी छः और एक सात, ठीक है। सेवेंटी टू बच्चे आपके फेल हुए हैं, यानी two eighty eight plus seventy two, ठीक है। ये फेल हुए, ये पास हुए। अब आपको निकालना है कि फेल होने वाले परीक्षार्थियों का प्रतिशत कितना है, तो ये निकालने के लिए टोटल फेल को पहले जोड़ दीजिए। इन दोनों को जोड़ेंगे तो टोटल बच्चे फेल कितने हुए हैं, छः और सात आठ, और सात और पाँच बारह, दो और एक तीन, यानी तीन सौ अट्ठाईस बच्चे फेल हुए हैं। कितने में से? इन दोनों के एडिशन में से, यानी जीरो छः चार दस, छः सात आठ नौ और एक दस, यानी हज़ार बच्चे में तीन सौ अट्ठाईस बच्चा फेल हुआ है। तो कितना परसेंट हुआ, कैसे निकालोगे? बहुत आसान है, ठीक है। यानी बेसिकली आपको यहाँ पे निकालना है कि तीन सौ अट्ठाईस, फिर से मैं वही बोल रहा हूँ, देखो मैं ऐसे पढ़ा रहा हूँ कि आप आर्ट्स के हो या कॉमर्स के हो या आपको मैथ्स आती नहीं है। तीन सौ अट्ठाईस एक हज़ार का कितना प्रतिशत है, ठीक है। तो तीन सौ अट्ठाईस एक हज़ार का मतलब जिससे कंपेयर कर रहे हो वो नीचे आ जाएगा, मैंने हमेशा आपको ऐसा समझाया है, गुणा सौ, जीरो से जीरो कटा, आंसर आ गया आपका बत्तीस दशमलव आठ, यानी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। कभी भी वो गलती मत करना जो मैंने शुरू में बताई थी कि इसमें जोड़ा इसमें जोड़ा और सीधे सिक्सटी आंसर कर देखो सिक्सटी ऑप्शन में दे रखा है, उसको पता है कि तुम गलती करोगे, ठीक है। तो ऐसे नहीं करना है, बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन को करना है। होपफुली क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी संख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाती है तथा पुनः उसमें दस प्रतिशत की कमी कर दी जाती है, अंतिम रूप में उस संख्या। फिर से वही बात देखो, मैं हमेशा बता रहा हूँ, कल भी बताया, परसों भी बताया, आज फिर बताया था पहले वाले क्वेश्चन में, फिर से बता रहा हूँ कि अगर दस परसेंट बढ़ाया है और दस परसेंट फिर से कम कर दोगे तो वो नंबर नहीं आता है। तो यहाँ पे ये मत लिख के आ जाना कि कोई परिवर्तन नहीं होता है ना, दस परसेंट बढ़ाओ, सिंपल फॉर्मूला भी होता है लेकिन फॉर्मूले से मैं नहीं बता रहा हूँ, बेसिक आना चाहिए। मान लो कि नंबर हंड्रेड है, दस प्रतिशत बढ़ा दिया, टेन परसेंट बढ़ाया तो टेन परसेंट बढ़ा के आएगा एक सौ दस, फिर टेन परसेंट कम किया तो टेन परसेंट कम करोगे मतलब एक सौ दस का नब्बे प्रतिशत निकालोगे, एक सौ दस गुणा निन्यानबे, नब्बे प्रतिशत, नब्बे बट्टा सौ कट गया, आंसर आया नाइन्टी नाइन। यानी जो सौ था वो दस प्रतिशत बढ़ाया, फिर दस प्रतिशत कम किया तो निन्यानबे हो गया, यानी एक परसेंट की कमी हो गई, ऑप्शन नंबर बी है ना, कोई परिवर्तन नहीं होता, ये मत लिख के आना वहां पे। एक और फॉर्मूला होता है इसको करने का, वो होता है आपका plus minus x plus minus y plus minus x y upon hundred, ठीक है, एक्स वाई अपॉन हंड्रेड। तो ये हो गया प्लस माइनस एक्स, यानी माइनस का पहले वृद्धि हुई है यानी प्लस का टेन लिखोगे, फिर कमी हुई है यानी माइनस का टेन लिखोगे, फिर minus into plus minus hundred upon hundred कर दोगे, ठीक है। फॉर्मूला ये लगा सकते हो, दस से दस कट दिया तो दो जीरो दो जीरो कट गया, माइनस वन परसेंट। तो माइनस वन परसेंट का मतलब होता है एक परसेंट की कमी। अब कई लोगों को लग रहा होगा कि सर हमने तो बुक में ये फॉर्मूला पढ़ा है कि माइनस का एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, हमने तो सर ये फॉर्मूला पढ़ा है, आप तो गलत पढ़ा रहे हो या आप लॉन्ग मेथड बता रहे हो। अरे बेटा ये टेन परसेंट है, अगर ये टेन नहीं आया, ट्वेंटी आ गया, थर्टी आ गया, फोर्टी आ गया, तब क्या करोगे? तब तो ये फॉर्मूला तुम्हारा काम नहीं करेगा ना। तो एक फॉर्मूला याद रखो जो हर किसी में काम आए, अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग फॉर्मूला याद मत करो। ये फॉर्मूला जो है वो इसी से बना है, क्यों? क्योंकि x और y दोनों सेम है, तो y की जगह पे x कर दिया तो x स्क्वायर हो गया और इससे ये कट गया। समझ में आया? X x कट गया, बचा x स्क्वायर अपॉन हंड्रेड। तो ये फॉर्मूला मत करो याद, वहां जाके भूल जाओगे। सिंपली याद रखो plus minus x plus minus y plus minus x y upon hundred, इससे तुम्हारा सब हो जाएगा।
ठीक है, समझ में आया? चलो बहुत बढ़िया। अब बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा अगला क्वेश्चन आज का है वो है निम्न में से सबसे छोटा क्या है। चलो कर लेते हैं। तो सौ का बाईस सही एक बट्टा दो प्रतिशत, ठीक है, तो दो बाईस दूनी चवालीस और एक पैंतालीस बट पैंतालीस बट्टा दो प्रतिशत, यानी सौ गुणा पैंतालीस बट्टा दो गुणा सौ, सौ से सौ कट गया, पैंतालीस बट्टे दो कितना हो जाता है भैया, दो दूनी चार, दो दूनी चार, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव। पहले का तो ये आ गया। दूसरा ट्वेल्व पॉइंट फाइव फाइव बार, यानी twelve point five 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 ये चलता रहेगा। तीसरा है एटीन अपॉन फाइव का स्क्वायर, यानी अट्ठारह का स्क्वायर कितना होता है, एटीन का स्क्वायर, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, है ना। अब देखो ये ज़्यादा टफ पड़ेगा, कैसे टफ पड़ेगा, एटीन है और नीचे फाइव है, अगर स्क्वायर करोगे तो ऊपर स्क्वायर हो जाएगा तीन सौ चौबीस और नीचे आ जाएगा पच्चीस, तो इसको भाग देना पड़ेगा आपको। पच्चीस से आप डिवाइड कर दो, एक सेकंड देना, ठीक है, पच्चीस से डिवाइड कर देंगे हम किसको, तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौबीस को डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, और ये हो जाएगा सेवन और यहाँ पे आ जाएगा फोर, पच्चीस दूनी पचास, ठीक हो गया, यहाँ पे आ गया फोर, यहाँ पे वन, पॉइंट लगाया, ज़ीरो बढ़ाया तो हो जाएगा पच्चीस सत्ते एक सौ पचास होता है, नहीं पच्चीस छिंग एक सौ पचास, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस छिंग एक सौ पचास, तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, ये आ गया। दस में से पाँच गया पाँच और चार में से दो गया दो, ठीक है, ओ sorry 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 तीन में से दो गया एक, यहाँ पे आ गया पंद्रह और यहाँ पे आ गया जीरो, तो पच्चीस छिंग एक सौ पचास, ठीक है, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स, ठीक है, क्लियर है इतना। आगे बढ़ते हैं अंडररूट का वन सिक्सटी, तो अंडररूट का वन सिक्सटी जो है आपका वो क्या होगा, अंडररूट का वन सिक्सटी निकालने के लिए आप क्या कर सकते हो, अब ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है कि वन सिक्सटी भाई कैसे निकालेंगे सर, तो जैसे करते हैं वैसे ही करोगे। देखो वन सिक्सटी के आसपास कौन सा है, वन सिक्सटी नाइन है, है ना, तो वन सिक्सटी नाइन तो थर्टीन का होता है, यानी ये ट्वेल्व पॉइंट एट समथिंग आएगा, इतना तो अंदाजा आपको लगाना चाहिए। देखो मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, वन सिक्सटी अंडररूट वन सिक्सटी आपको निकालने के लिए बोला गया, तो वन सिक्सटी नाइन तो हमको पता है कि तेरह होता है, ठीक है, तेरह होता है, और बारह का कितना होता है, अंडररूट ऑफ वन फोर्टी फोर जो है बारह का होता है, ठीक हो गया, यानी इसके बीच के जितने भी नंबर हैं वो ट्वेल्व पॉइंट समथिंग आने चाहिए, ठीक है ना। तो अब अंडररूट वन सिक्सटी आपको करना है, तो आप एक काम करो ना, अंदाजा लगा लो, पूरा पूरा सॉल्व मत करो, क्योंकि आपके पास दो नंबर तो आ गए, एक तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव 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 और एक ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स आ चुका है, है ना। तो अब आप एक काम करो, अंदाज़ा लगा लो कि होगा या नहीं होगा। अंदाज़ा कैसे लगेगा सर, एक सौ पच्चीस का कर लो, सबसे बेस्ट है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंटू ट्वेल्व पॉइंट फाइव कर लो, बहुत आसान है। तो एक सौ पच्चीस गुणा एक सौ पच्चीस करोगे तो आपका क्या होगा, उससे फ़ायदा क्या होगा, ट्वेल्व पॉइंट समथिंग आएगा, क्योंकि ट्वेल्व पॉइंट फाइव है, ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव है। अब किसी भी नंबर का इसका जो मुझे पता है इसका क्या होता है, इसका होता है वन फाइव सिक्स टू फाइव और यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा, यानी होता है एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच, है ना। यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव से तो ज़्यादा है भाई, वन फिफ्टी सिक्स आया और ये वन सिक्सटी है, है ना। तो इसका मतलब जो इसका नंबर है वो वन ट्वेल्व पॉइंट फाइव से तो ज़्यादा है, यानी जो अंडर रूट वन सिक्सटी आएगा वो आपका ट्वेल्व पॉइंट सिक्स के अराउंड समथिंग होगा। तो हमें छोटे नंबर निकालना है तो ये तो हमारा आंसर नहीं हो सकता, थोड़ा सा दिमाग भी लगाना पड़ेगा, हमेशा पूरा सॉल्व करके नहीं देखना है, है ना, पूरा सॉल्व करके नहीं देखना है। तो 12.5 ये 22.5 है, 12.55 है, 12.56 आ गया। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ये है 12.5555 चलता रह रहा है, 5 पे ही तो है, ये तो 6 आ गया ना, तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आपकी आज की जो क्लास है वो आपको अच्छी लगी होगी। अगर कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में बताना। Thank you so much for watching, bye bye and take care.